Hello everyone, welcome to your own YouTube channel the Mathemagician show. Friends, I hope you will be fine. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को समझते हैं। फ्रेंड्स, ये एक सर्कल है और इस सर्कल में हम लोगों को A B C D E F diameters है और सेंटर ओ पे ये तीनों डायमीटर मिल रहा है। उसके साथ साथ angle O A F sixty degree है, ओ सी बी भी सिक्सटी डिग्री है। हम लोगों को करना क्या है, ये जो रेड कलर से शेडेड पार्ट है इसका Area फाइंड करना है। तो और ये चार ऑप्शंस भी दिए गए हैं। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये सिक्सटी डिग्री है, तो हम लोग जानते हैं कि सर्कल का रेडियस इक्वल होता है, सारा रेडियस एक दूसरे के बराबर होता है। तो O A equals O F होगा, उसी तरह O C equals O B होगा और O E equals O D होगा। तो जब ये एंगल सिक्सटी डिग्री है तो ये भी एंगल सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह ये भी एंगल सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब इस ट्रायंगल में आप देखिए कि दोनों एंगल सिक्सटी सिक्सटी हो गया, तो एंगल सम प्रॉपर्टी से ये भी एंगल सिक्सटी डिग्री का होगा क्योंकि तीनों एंगल का जोड़ वन एटी डिग्री होता है, और ये भी एंगल सिक्सटी डिग्री होगा क्योंकि तीनों एंगल का जोड़ वन एटी डिग्री होता है। अब आप देखेंगे कि ए बी क्या है, स्ट्रेट लाइन है, तो एक ही लाइन पे जितने भी एंगल्स अगर बनते हैं स्ट्रेट लाइन पे तो सबका सम कितना होता है, वन एटी डिग्री। तो ये भी सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। और ये जब सिक्सटी डिग्री हो गया तो वर्टिकली अपोजिट एंगल से ये भी सिक्सटी डिग्री हो गया, ठीक है। और ये रेडियस है ना, ये रेडियस और ये रेडियस दोनों बराबर है, उसी तरह ये रेडियस ओ सी और ओ डी बराबर है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ कंस्ट्रक्शन करेंगे और इसको एक ट्रायंगल बना देंगे ओ एफ सी। तो क्या होगा, ये ट्रायंगल ओ एफ सी और ओ ई डी दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, और हम लोग जानते हैं कि कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल का Area इक्वल होता है। ये दोनों ट्रायंगल, ये एंगल ये एंगल बराबर, ये साइड ये साइड बराबर और ये साइड ये साइड बराबर। तो triangle O F C congruent हो गया ट्रायंगल ओ ई डी के। कौन से क्राइटेरिया से, side angle side S S से, ठीक है। तो इस ट्रायंगल का जो Area होगा वही इस ट्रायंगल का Area होगा, और इस आर्क के ज़रिए और इस कॉर्ड के ज़रिए जो ये shaded region है ये भी यही shaded region हो जाएगा, ठीक है।
तो अब हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को करना ये है कि इस पूरे सर्किल का Area फाइंड नहीं करना है। अब हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ सेमी सर्किल का Area फाइंड करना है। सेमी सर्किल का Area अगर हम लोग फाइंड कर लें और उसमें से इस तीनों के ट्रायंगल के Area को घटा दें तो हम लोगों को shaded region का Area पता चल जाएगा। तो सर्कल का Area क्या होता है? Area of circle होता है पाई आर स्क्वायर, लेकिन हम लोग को Area of semicircle चाहिए, तो Area of semicircle हो जाएगा pi r square by two. ठीक है, अब हम लोग को एक ट्रायंगल का Area अगर हम लोग फाइंड कर लेंगे तो उसी तरह इस तीनों ट्रायंगल का Area हम लोग को पता चल जाएगा थ्री से मल्टीप्लाई करने पर। तो एक ट्रायंगल ओ ए एफ लेते हैं, तो area of triangle O A F equal क्या होगा? आप देख सकते हैं कि ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, तीनों एंगल इक्वल है। इसका मतलब ये है कि ये equilateral triangle है। तो equilateral triangle का Area क्या होता है? Under root three by four into side square. ठीक है, यहाँ क्या है साइड, तो सर्कल का जो रेडियस है वही ट्रायंगल का साइड है, तो root three by four into r square. ठीक है, ये हो गया Area of triangle, एक ट्रायंगल का Area. तीन ट्रायंगल है तो area of three such triangles equals three into root three by four r square equals three root three by four r square. ये हो गया ट्रायंगल का Area, तीनों ट्रायंगल का। और हम लोगों को पहले से पता है सेमी सर्किल का Area हम लोगों ने फाइंड कर लिया था पहले ही। अब क्या करेंगे, सेमी सर्किल के Area में से हम लोग इसके Area को घटाएंगे तो shaded region का Area पता चल जाएगा। तो area of shaded shaded region region equals pi r square by two minus three under root three by four r square. ठीक है, अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस दोनों में हम लोग देख रहे हैं कि आर स्क्वायर कॉमन है और टू भी कॉमन है, यहाँ भी टू है और यहाँ भी टू है, क्योंकि फोर टू का मल्टीपल है। तो हम लोग r square by two common ले लेंगे। अब यहाँ बचेगा पाई माइनस और यहाँ बच जाएगा three Under root three by four है तो टू बचेगा, टू टू या फोर, ठीक है। तो यही हमारा सही आंसर हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन थ्री सही आंसर होगा। फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thanks for watching.